चार दिन में वायरल इन्फेक्शंस अपने आप ठीक हो जाते हैं, आप उनको ट्रीट करिए या ना ट्रीट करिए। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, बच्चे को बुखार है, बुखार का इलाज करिए, खांसी है थोड़ी सी भाप दे दीजिए, घर के नुस्खे थोड़े बहुत इस्तेमाल किए जा सकते हैं।
हम्म, हम्म, बिल्कुल,
हर चीज़ के लिए एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप एंटीबायोटिक्स ना दें जब आपको लगे।
that's a very important thing.
Yes,
नहीं तो पेरेंट्स को लगता है कि अगर जुकाम खांसी हो गई है एंटीबायोटिक दे दो और वो प्रॉब्लम कंटेन हो जाएगी।
तो हर बार, हाँ,
That should not be done.
पर ऐसा क्योंकि 50 टू 80 परसेंट जुकाम खांसी बिना एंटीबायोटिक के ठीक किए जा सकते हैं, अपने आप ठीक हो जाएँगे तीन से पाँच दिन में।
बिल्कुल
पेरेंट्स को थोड़ा सा धीरज रखना है and they have to consult a doctor. लग रहा है बुखार दो दिन में ठीक नहीं हुआ, that is the time जब एंटीबायोटिक की बारी आनी चाहिए, पर उसमें भी let the doctor decide, they should not self medicate.
जी, but patience, patience is the key to a child's good health.
Yes yes,
ठीक है, इसी से जुड़ा है हमारे अगले कॉलर का सवाल डॉक्टर महेश, जो कि हैं, अ, राजू, जो हमें अंबाला से फोन कर रहे हैं। राजू जी, आपका स्वागत है हेल्पलाइन में, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
नमस्कार जी, thank you doctor साहब, नमस्कार।
हाँ जी नमस्कार।
सर मैं ये पहले मेरा सवाल ये था कि सर मेरा बच्चा भी ढाई साल का है, इसको क्या ज़्यादातर ना सर इसकी बॉडी वगैरह बहुत गर्म सी रहती है, तो हमें ऐसा कई बार तो बुखार है तो कोई दवाई देते हैं फिर वो शाम तक नॉर्मल है, कई बार ऐसा बार बार बुखार होता है और उसकी काम बहुत ज़्यादा रहता है।
हाँ।
तो तो सर हम डॉक्टर ने बताया था बच्चों के।
जी डॉक्टर साहब, अ, इनके प्रॉब्लम है कुछ के it's normal?
नहीं, जैसा आप बता रहे हैं कि बच्चा, बच्चे का शरीर आपको गर्म महसूस होता है, अगर आपके पास थर्मोमीटर है आप थर्मोमीटर लगा के देख सकते हैं कि वास्तव में बच्चे को बुखार है या नहीं। अगर 100 डिग्री या 100 से ज़्यादा बुखार आप रिकॉर्ड करते हैं तो ऐसे में आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना है ये जानने के लिए कि क्या इन्फेक्शन हो सकता है। और कई बच्चे होते हैं जिनका कि शरीर गर्म होता है, गर्म लगता है, उनका स्पेशली चेहरा और सर, इसकी कोई मीनिंग नहीं है जब तक कि आप इसको डॉक्यूमेंट ना करें कि बच्चे को बुखार है।
हम्म, तो नॉर्मली हमारी बॉडी कितनी वार्म फील करनी चाहिए?
नॉर्मली नो फील, जो फीवर की बात है उसमें तो गर्माश अलग सी होती है।
हम्म, बिल्कुल,
नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर बच्चे का 97 डिग्री से 99.9 डिग्री तक वेरी कर सकता है।
ओके,
किसी पर्टिकुलर टाइम डे के आपको लगेगा कि बच्चा बहुत ज़्यादा गर्म है, कभी आपको लगेगा कि बच्चे का शरीर ठंडा है।
हम्म, ओके,
इसको प्रूव डिस्प्रूव करने के लिए आपको थर्मोमीटर लगाना ही पड़ेगा, specially if you are in doubt.
Check कर लेना ज़रूरी है।
Yes yes better है। और उसमें अगर दो तीन बार का रिकॉर्ड 100 से नीचे है, no need to worry.
So there is no to worry. ठीक है, और हमें कुछ प्रिवेंशन टिप्स बताएँ जिन्हें फॉलो करके हम एक, अ, सुरक्षित, अ, भविष्य दे सकते हैं हमारे बच्चों को।
See most important is पैदा होने पे ही वैक्सीनेशन शेड्यूल फॉलो करना है।
जी
नंबर दो, सफाई बरतनी है अपने हाथों की, बच्चे के हाथों की, बच्चे के शरीर की और बच्चे को खिलाने पिलाने की।
जी, हम्म,
नंबर तीन, जब बच्चे को कोई प्रॉब्लम होती है, जुकाम, खांसी, बुखार, उल्टी, लूज मोशंस, आप 24 घंटे तक भले देख लीजिए घर पर, अगर आप समझदार हैं, आपको पता है बुखार का इलाज कैसे किया जाता है, आप कर लें, पर अगर 24 घंटे से ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स रहती हैं तो आप अपने लोकल डॉक्टर्स को ज़रूर कंसल्ट करिए, सेल्फ मेडिकेट ना करें।
हम्म। वो हम काफ़ी बारी कर जाते हैं।
Yes,
and it's also seen कि बहुत बारी पेरेंट्स अगर उनके बच्चे को कोई छोटा सा भी इशू है या इन्फेक्शन है या किसी चीज़ से एलर्जी है तो उसके ऊपर ब्लैंकेट बैन लगा देते हैं कि इसको ठंडा नहीं देना या आइसक्रीम नहीं देनी खाने को। इसके side effects?
Side effect नहीं, ये पीढ़ियों दर पीढ़ी चला आ रहा है और जो कि, अ, मतलब डीपली इनग्रेन्ड है हमारे ब्रेन्स में, और कितना भी पढ़ लें हम इन चीज़ों को हम भूल नहीं पाते।
जी। जी।
जो पेरेंट्स कर पाते हैं they are happy, they are able to follow.
जी।
बुखार में नहलाना नहीं चाहिए, खांसी जुकाम हो गया तो ठंडा पानी नहीं देना है, नहलाना नहीं है, एक ब्लैंकेट ऊपर, फीवर है तो एक ब्लैंकेट ऊपर से डाल दीजिए।
जी।
यार ये सारी चीज़ें काउंटर प्रोडक्टिव हैं, इनका असर बच्चे पे बिल्कुल उल्टा है।
बिल्कुल।
We are likely to cause more damage to children.
Than any good.
Yes, so ऐसे में, अ, मतलब we have to follow the advice, we have to look in into some logic, और जो लॉजिक कहे उसको फॉलो करिए।
जी।
फॉरगेट अबाउट हमारे परदादों ने हमें क्या बताया, वो साइंटिस्ट तो नहीं थे।
<laughs> बिल्कुल। ठीक है, इसी बात पर ले लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, पर कहीं जाइएगा नहीं क्योंकि ब्रेक के बाद हम आपको बताएँगे एक बच्चों वाले घर में फर्स्ट एड किट की क्या इंपॉर्टेंस है। इन्फेक्शंस के चलते बच्चे कमजोर हो जाते हैं और इस स्थिति में उनका ध्यान रखना कितना इंपॉर्टेंट है। अब हम डॉक्टर महेश से बात करेंगे about emergency situations among kids and how to handle them. Doctor Mahesh, first aid kit की या फर्स्ट एड की इंपॉर्टेंस एक बच्चों वाले घर में हमें बताएँ प्लीज।
हर घर में जहाँ एक बच्चा है वहाँ पहली बार जब बच्चा बेड से गिरता है या उसे कहीं चोट लगती है और उसके बाद में जो सीन होता है घर पे, उससे बड़ा साफ हो जाता है फर्स्ट एड की ट्रेनिंग और फर्स्ट एड किट का घर में होना।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
इमरजेंसीज तो आनी ही आनी है, because children by nature are adventurous.
बिल्कुल।
उन्होंने इधर हाथ लगाना, उधर हाथ लगाना, जंप करना, this is part and parcel of growing up.
बिल्कुल।
इसको आप प्रिवेंट नहीं कर सकते, उनकी नेचुरल इंस्टिंक्ट्स को दबा नहीं सकते।
जी।
You have to be prepared कि जब ऐसा हो तो हमें क्या करना है।
जी।
वंस अगेन, जो हमारे दिमाग में है सालों साल से, उसे इरेज करना होगा, समझना होगा कॉमन चोटों के बारे में, एंड एक सिंपल सा फर्स्ट एड बॉक्स जो कि हम बच्चे को एक्यूट इमरजेंसी में हैंडल कर सकें, जिससे कि हम उसे डॉक्टर तक ले जाने तक
जी। जी। हम्म। से पहले हम उसको, अ, ट्रीट कर
उसको हम वर्सनिंग और एक ज़्यादा डैमेज ना होने दें।
जी, तो एक फर्स्ट एड किट में, अ, इन स्पेसिफिक बच्चों के केसेस में क्या होना चाहिए?
फर्स्ट एड किट में पट्टी, कॉटन, एक एंटीसेप्टिक लाइक बीटाडीन, एक ointment, if possible a tweezer which is there at every home,
हम्म। ji.
Pain killers जैसे कि सिरप क्रोसिन होती है, हर घर में होती है, कोई एंटी एलर्जिक मेडिकेशन, एक कोल्ड पैक, एक वार्म पैक एंड प्रेशर देने के लिए एक towel.
हम्म। जी। हम्म। हम्म। Okay.
These are the common things जिससे कि most physical injuries, physical injuries means गिरना, चोट लगना, cuts, wounds can be taken care of.
Cuts and wounds. Hmm. Burns के लिए क्या करें?
Burns के लिए cold pack, ice water immediately, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एक बार वो करने के बाद में आप डॉक्टर के पास ले जा सकते
ले जाना ज़रूरी है।
हैं। डिपेंडिंग अपॉन, अगर तो छोटा सा ही बर्न है उसके लिए कुछ नहीं करना है, antiseptic cream can be applied after cold water wash, but if the area is very large then one must consult the doctor.
And what is the importance of not getting into a panic? Usually बच्चा गिर गया है, उसको थोड़ी सी चोट लग गई है, दरवाजे में हाथ आ गया है, या खेलते खेलते उसको कोई चोट लग गई है, तो फर्स्ट रिएक्शन होता है पैनिक का कि ओ my God ये क्या हो गया।
Panic एक ऐसी चीज़ है which paralyzes the brain and destroys your judgment.
thinking process.
So अगर आपको कुछ आता भी है तो वो भी आप गलत कर दोगे।
जी।
तो first thing is not to not to panic in an emergency situation. Easier said than done, because माँ माँ होती है, we expect mothers to get panicky, but जो नहीं होते they are able to save their child from lot of problems.
It is. ji. हम्म।
माँ के अलावा दूसरे भी फैमिली मेंबर्स होते हैं, at least they can help by not getting into a panic and जो भी चीज़ करिए सही करिए।
जी। ji. और इमरजेंसी की हम बात करें तो हमारे पास ईमेल पे हमारे एक व्यूअर का क्वेश्चन तो नहीं, कंसर्न आया है कि काफ़ी बारी बच्चे कॉइन स्वॉलो कर लेते हैं या कोई प्लेइंग ऑब्जेक्ट है उसको कान में या नाक में डाल लेते हैं और सच थिंग्स you know, या बिजली की सॉकेट में उंगली डाल ली, किसी बॉटल के बीच में अपना थंब या फिंगर फंसा ली।
यस,
तो इसमें वो खुद क्या करें वो जानना चाहती हैं कि खुद कुछ करें या फिर सीधा डॉक्टर के पास जाएं।
ऐसे कुछ तो है लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशंस, जैसे कि कॉइन मुंह में डाला बच्चे ने और वो अपने रेस्पिरेटरी पैसेज में हवा वाली पाइप में ले गया, दैट्स एन इमरजेंसी जिसमें कि बच्चा will stop breathing suddenly, it is stuck.
विंड पाइप में
ऐसी सिचुएशन में हीमलिच मैन्यूवर किया जाता है जिसमें कि बच्चे के पीठ पर दोनों बोन्स के बीच में एक ज़ोर से थपका मारा जाता है एंड थोड़ा सा बच्चे को आगे की तरफ झुकाना है।
बेंड करके।
कई लोग बच्चे को छोटा है तो पूरा उल्टा कर देते हैं एंड then पीछे बैक पे दो तीन थप्पियाँ देते हैं जिससे कि झटके के साथ में आ जाए बाहर।
जी। निकल जाता है। हम्म
तो that is an emergency situation में वो अगर कोई बहुत अच्छा फ़र्स्ट एड में ट्रेंड है they are able to save.
कर सकते हैं। हम्म।
बाकी रह गई कि नाक में और कान में कोई ऑब्जेक्ट डाल दिया है, ऐसे में अगर ऑब्जेक्ट साफ नजर आ रहा है, बिल्कुल आगे ही है और आपका वन अटेम्प्ट में वो ऑब्जेक्ट बाहर की तरफ आ गया तो ठीक है।
जी।
अगर वो ऑब्जेक्ट अंदर पुश हो गया है और then stop there and consult the doctor.
जी। अगर दिख रहा है तो निकालने की कोशिश कर लें, अगर नहीं दिख रहा हम्म।
दिख रहा है, सामने है, you feel it can come out with a tweezer, fine, but अगर पहली अटेम्प्ट में ही वो अंदर की तरफ चला गया, stop there, consult the doctor.
ji.
भले आप डॉक्टर के पास में आधा पौना घंटा बाद भी चले जाएं, अगर नाक में ऑब्जेक्ट पड़ा है कुछ नहीं होने वाला।
जी।
Don't attempt to remove that thing any further.
ji. जी।
बाकी रह गई बात कॉइन की। कॉइन बच्चे ने निगल लिया है, बच्चे को किसी किस्म की सांस की तकलीफ नहीं है, पेट में कॉइन चला गया है, it's better once again to consult the doctor because इस कॉइन को एंडोस्कोपी द्वारा, दूरबीन द्वारा निकाला जा सकता है।
जी। जी।
जैसा कि कहा जाता है घर में कि केले खिला दीजिए, ये कर दीजिए, केले से तो वो चीज़ उसी में केले में मांस में फंस जाएगी।
मांस में फंस जाएगी।
और एक बार अगर कॉइन या कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट आगे निकल गया, स्टमक से, पेट से आगे चला गया, तो आंतों में वो कहीं भी फंस सकता है।
जी।
छह फुट की लंबी आंतें होती हैं, उनमें वो कहीं भी फंस सकता है।
हम्म।
तो इसलिए बेटर है कि उसको ऊपर से ही दूरबीन द्वारा निकाल लिया जाए।
जी। निकाल लिया जाए। जी।
तो ऐसे में one can
और अगर किसी ने फिनाइल पी लिया है, I mean I have heard of such cases also where a kid, उसको पता नहीं था कि वो क्या है, ऑब्वियसली बच्चे को नहीं पता होगा कि फिनाइल है या पीने के कोई स्क्वॉश है या जूस है, फिनाइल पी ली, इन दैट केस क्या करना चाहिए?
first year of life, जैसे ही आपका बच्चा चलना शुरू करता है, आपको शायद एक हफ्ता लगाना पड़ेगा अपने घर को चाइल्ड सेफ बनाने के लिए।
जी।
फिनाइल तो छोटी सी चीज़ है, वो तो पता ही है कि हमें जहर होता है।
तो आउट ऑफ रीच तो रखें ही।
बच्चा विनेगर ले ले, सॉल्ट खा ले, अचार पड़ा है उसको कुछ कर ले, बूट पॉलिश को हाथ लगा ले, ठीक है, साबुन, लिक्विड सोप्स हैं, वेरियस काइंड ऑफ मेडिसिन हैं, ये सारी चीज़ें हैं जो आसपास पड़ी होती हैं।
जी। जी।
फिनाइल तो फिर भी आप ऊपर रखते हैं।
हम्म जी।
तो ऐसे में prevention is the key.
Ji.
To say कि मैं फिनाइल से कैसे बचाऊं, केरोसिन से कैसे बचाऊं, बेस्ट थिंग is to prevent.
नहीं, बचाओ नहीं, क्या करें वो इस केस में?
ऐसी सिचुएशन में you have to no, not at all.
flush घर पे तो नहीं कर सकते हैं stomach.
And sometimes you know there are कुछ पॉइजन्स ऐसे होते हैं जिसमें कि stomach wash is not at all recommended.
Okay.
Attempting to make a child vomit is not at all recommended, which includes kerosene and phenyl or any other thing which which evaporates.
Okay. hmm Okay.
Because making our attempts to vomit that would mean that वो liquid ऊपर जब आएगा तो evaporate होगा, can damage the lungs.
Okay.
So इसलिए किसको स्टमक वॉश से निकालना है और किसको नहीं, this has to be in consultation.
हम्म doctor is the जी।
At least उसको फोन कर दीजिए। आज सुबह ही किसी मदर ने फोन किया कि बच्चे ने थायराइड की तीन गोलियां खा ली है।
अब गोलियां खाई हैं, our immediate advice was where are you, उन्होंने कहा जी हम 40 मिनट दूर हैं, तो हमने उन्हें यही कहा कि आप उल्टी करवा दीजिए।
जी। हम्म, हम्म।
5-7 मिनट में देयर अटेम्प्ट्स वर सक्सेसफुल, बच्चे ने मेजर पार्ट ड्रग उल्टी के जरिए निकाल दिया।
क्योंकि दवाई स्वॉलो की है, उसके कितनी देर में वो, अ, डिसॉल्व होती है?
टैबलेट थी, हाँ, it has to be, uh, within half an hour. अगर आधे घंटे से ज़्यादा हो गया दैट मीन्स 50% से ज़्यादा वो ड्रग एब्जॉर्ब हो चुका है।
उसके बाद तो डिसॉल्व हो जाएगी। ओके।
तो parents reaction should be that's.
और एक और इशू है, अ, ईमेल पे हमारे पास क्वेश्चन आया है हमारे एक, अ, व्यूअर का कि उनके घर में पेट्स हैं और छोटे बच्चे हैं, से, अ, 6 मंथ्स टू 3 इयर्स की ब्रैकेट में उनके दो बच्चे हैं।
हाँ जी, हम्म, हम्म।
तो अब पेट्स को तो वो घर से बाहर नहीं निकाल सकते just because they have kids. So what to do and how to ensure that the kids don't catch infections from the, uh, pets?
See infections तो थोड़ा बहुत तो इंसिडेंस इन्फेक्शंस और Allergies का तो होगा ही होगा पेट्स के साथ में, बट एटलीस्ट जो जानलेवा इन्फेक्शन है, for example rabies and other kind of infections which can be fatal, ऐसे में पेरेंट्स को इंश्योर करना है कि पेट्स को बिल्कुल टाइमली वैक्सीनेशंस दिए जाएं, सफाई रखी जाए, उनके फर शेडिंग जो होती है वो घर के बाहर हो, and there should be certain areas in the house, specially अगर 3 महीने और 6 महीने और साल के बच्चे हैं तो ऐसे में there should be no contact between the pet and such a small child, no contact.
जी। हम्म। बाहर हो, no contact at all.
6 month and 1 year is बहुत ही छोटा बच्चा है, ऐसे में पेट का क्या रिएक्शन होता है, क्या इन्फेक्शन है, हाँ, यस,
हाँ, वो उसको मुंह में भी डाल सकता है। अ, डॉक्टर महेश, आप हमारे स्टूडियोज में आए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
thank you so much.
इसके साथ ही हम आशा करते हैं कि छोटे बच्चों की देखभाल के बारे में हम आपको कुछ हेल्पफुल टिप्स दे पाए हैं। अगर आपकी हेल्थ से जुड़ी कोई समस्या है तो आप हमें इस पते पर ईमेल कर सकते हैं। हमारा पता है healthline at Dayandnightnews dot com और आप हमें फ़ोन करके भी अपनी हेल्थ से जुड़ी समस्या बता सकते हैं। हमारी फ़ोन Line सोमवार दोपहर 12 बजे से दोपहर 2 बजे तक खुली रहेंगी। हमारा फ़ोन नंबर है zero one seven two five zero four three seven three four. हमारा नंबर आप अपनी टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और फिलहाल अभी के लिए हेल्थलाइन में बस इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे एक और इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। Till then take very good care of yourselves.